आज से हम आप लोगों के लिए एक न्यू सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जिसके अंदर जितने भी कॉलेजेस हैं, चाहे वो मेन फैकल्टी हो या एफिलिएटेड कॉलेज हो, चाहे वो BHU की बात करें हम या फिर इलाहाबाद यूनिवर्सिटी और भी अदर यूनिवर्सिटीज़ की अगर हम बात करें, तो ये जितने भी कॉलेजेस हैं हर एक कॉलेज के हर एक एस्पेक्ट को हम कवर करेंगे, इन डेप्थ रिव्यू देखेंगे, जितने पॉसिबल एस्पेक्ट हो सकते हैं हम सब चीज़ को देखते हुए चलेंगे। तो आज हमारा फर्स्ट एपिसोड है, इसके अंदर हम DAV PG COLLEGE को कवर करने वाले हैं जो कि एफिलिएटेड है Banaras hindu university के थ्रू। इसके अंदर हम क्या-क्या कवर करेंगे सबसे पहले वो देख लेते हैं। सबसे पहले एड्रेस देखेंगे और मेन कैंपस से डिस्टेंस कितना है। सेकंड, ये कौन-कौन से कोर्सेज ऑफर करते हैं उन सबको हम देखते हुए चलेंगे। साथ ही साथ हर एक कोर्स के फीस स्ट्रक्चर क्या है, जैसे B com, B A, B, M com और एम ए, इन सारे कोर्सेज के हम फीस स्ट्रक्चर को भी देखेंगे। इसके साथ हम ये भी देखेंगे कि स्टूडेंट्स रिव्यू क्या है और कॉलेज का रिव्यू क्या है। कैंपस के जितने भी पॉसिबल फोटोज हो सकते हैं या कुछ चुने हुए फोटोज हम आपको दिखाएंगे और क्या-क्या फैसिलिटीज आपको मिल जाएगी DAV PG COLLEGE के अंदर, ये भी देखते हुए चलेंगे। क्योंकि जब हम किसी कॉलेज का रिव्यू करते हैं तो हम उनके सारे एस्पेक्ट को कवर करते हैं, क्योंकि ये देखना जरूरी है कि क्या फैसिलिटीज आपको इस कॉलेज में मिल रही है और क्या फैसिलिटीज आपको अदर कॉलेजेस में मिल रही है। साथ ही साथ हम रेलवे स्टेशन से डिस्टेंस कितना है इस कॉलेज का वो भी देखेंगे और नियर बाय स्पॉट्स क्या-क्या है इसको भी हम कवर करेंगे। और लास्ट में मैं इस कॉलेज को कंपेयर करूंगा और भी अदर एफिलिएटेड कॉलेज से, जैसे कि आरजीएससी हो गए, एएमपीजी हो गए, वीसीडब्ल्यू और साथ ही साथ मेन फैकल्टी, क्या बेनिफिट कहाँ मिल रहा है उन सबको हम देखते चलेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना क्योंकि ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाला है। और अगर चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को यहीं लाइक कर दो, क्योंकि आने वाले टाइम में हम और भी ऐसे वीडियोस लाने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं DAV PG COLLEGE का डिस्टेंस मेन कैंपस से क्या है और इसका एड्रेस क्या है। तो आप जैसे कि अपने स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि DAV PG COLLEGE, जिसे हम पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज के नाम से भी जानते हैं, लेकिन यहाँ पे यूजी के भी कोर्सेज होते हैं, और ये किसके द्वारा रिकॉग्नाइज किया गया है? Banaras hindu university के द्वारा। और इसका अगर हम रैंकिंग की, इसकी रैंकिंग की बात हम करें तो एनएएसी की रैंकिंग है ए प्लस और मेन फैकल्टी की रैंकिंग देखा जाए तो ए है और डीएवी का ए प्लस है। ये रहा एड्रेस, ये कहाँ पे लोकेटेड आप देख सकते हो, महर्षि दयानंद मार्ग, औसनगंज, वाराणसी। ठीक है, ये बेसिकली मेन सिटी में है।
देखा जाए तो Banaras hindu university से एज हम कंपेयर करें तो बीएचयू लंका में सिचुएटेड है और ये मेन सिटी में। डिस्टेंस की अगर हम बात करें दोनों के बीच में डिस्टेंस तो 7.7 किलोमीटर अप्रॉक्स 8 किलोमीटर का डिस्टेंस आपको कवर करना होगा Banaras hindu university और DAV PG COLLEGE के बीच में। दो रूट्स अवेलेबल हैं इसके, दुर्गा कुंड के थ्रू और एक पंडित मदन मोहन मालवीय रोड के थ्रू आप जा सकते हो। ये बेसिकली आप जो 24 मिनट्स देख रहे हो, मैंने ये कवर किया है ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज को लेकर, कार हो गया, ऑटो हो गया, बाइक हो गया। और अगर आप बाय रोड मतलब अपने पैदल जाना चाहते हो तो टाइम अच्छा खासा लग जाएगा। तो ये कुछ डिस्टेंस आप देख सकते हो। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे कौन-कौन से कोर्सेस आपको देखने को मिलेंगे। सबसे फर्स्ट बीकॉम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, सेकंड बीए, ये दोनों ही यूजी कोर्सेस हैं। कॉम और एमए ये दोनों ही पीजी कोर्सेस हैं, यहाँ पे ये दोनों कोर्सेस भी आपको देखने को मिलेंगे। बेसिकली ये टोटल चार कोर्सेस हैं जो कि आपको DAV PG COLLEGE ऑफर करता है। फीस स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो मेरे पास अभी जो आइडिया मेरे पास निकल कर आया मेरे डिटेल सोर्सेस से, तो बीए ऑनर्स का फी है 10,322 और बीकॉम का भी फी है 10,322 और एमए और एमकॉम का फी मैं आपको बाद में अपडेट कर दूंगा, ये भी इसका डिटेल नहीं निकल कर आया मेरे पास। अब हम बात करते हैं, जैसे देखो ये जनरल कैटेगरी का फी है, जनरल और ओबीसी। जो अदर कैटेगरीज से हैं, एससी और एसटी कैटेगरी से हैं, उनको कुछ रिलैक्सेशन मिल जाता है, अप्रॉक्स कहो तो थ्री टू फाइव थाउजेंड के आसपास उनका फी आ जाता है। तो ये जब आप एडमिशन लोगे और फी पेमेंट करोगे तब आपको ये रिलैक्सेशन मिलेगा, तो ये आप देख लेना। फी स्ट्रक्चर मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया, कोर्सेज देख लिए, डिस्टेंस देख लिए। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे और कहो तो नेक्स्ट एस्पेक्ट को हम अब देख लेते हैं क्या है। हम अगर रेटिंग की बात करें, रिव्यू की बात करें, तो इसका अप्रॉक्स कॉलेज दुनिया एक वेबसाइट है, पॉपुलर वेबसाइट है, प्रेस्टिजियस वेबसाइट है जो कि वेरियस कॉलेजेस को रिव्यू करती है, उसके अकॉर्डिंग इसका रिव्यू है। अगर देखा जाए तो एकेडमिक्स ये सब सब कुछ यहाँ दिए हुए हैं, लेकिन टोटल ओवरऑल रेटिंग देखा जाए तो 7.5 है। ये एक्चुअली ये 7.5 नहीं है, ये आपको रिव्यू कहीं से भी पता नहीं लग सकता है क्योंकि ये कुछ स्टूडेंट्स रिव्यू देते हैं, उनके बेसिस पे ये ओवरऑल रेटिंग तैयार किया जाता है। तो अच्छा कॉलेज है, बहुत अच्छा है, यहाँ पे प्रोफेसर्स बहुत फ्रेंडली हैं, सब कुछ अच्छा है, फैसिलिटीज भी अच्छे खासे फैसिलिटीज आपको देखने को मिल जाएंगे और पढ़ाई के मामले में भी बहुत ही अच्छा है। और भी एस्पेक्ट्स मैं देखूंगा आपके साथ, जैसे कि अटेंडेंस फैसिलिटी कहाँ कैसे है as compare to main campus, कहाँ ज़्यादा अटेंडेंस लगाना पड़ता है, कंपलसरी है क्लास करना, अटेंडेंस लगाना जरूरी है 75%, ये सब कुछ मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, तो वीडियो लास्ट तक देखना। अब हम कुछ स्टूडेंट्स की रिव्यू देख लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे दिया हुआ है कि बीए ऑनर्स के एक स्टूडेंट ने रिव्यू किया है कि सब कुछ सही है, लेकिन यहाँ पे जो स्टूडेंट्स बाहर से आ रहे हैं, जो दूसरे स्टेट से आ रहे हैं, दूसरे सिटी से आ रहे हैं, उनको हॉस्टल फैसिलिटी आप नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको बाहर में प्राइवेट हॉस्टल लेना होगा, वहां पे आप रह सकते हो, वहां से अपने कॉलेज को कंटिन्यू कर सकते हो। देखो सब कुछ सही है, अगर मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दूं तो डीएवी कॉलेज बेस्ट माना जाता है, मेन कैंपस से भी बेस्ट माना जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो कॉमर्स लैब है, अगर बीकॉम की मैं बात करूँ तो बहुत कुछ आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा सीखने को मिलेगा। तो इसकी वजह से इसका एन ए ए सी रैंकिंग जो है वो ए प्लस है, लेकिन बस यहाँ पे जो ये पीछे रह जाता है किस वजह से, हॉस्टल फैसिलिटी की वजह से। तो ये सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। और, और भी स्टूडेंट्स के रिव्यू दिए हुए हैं, देख सकते हो, ये बीकॉम के स्टूडेंट का रिव्यू है, चेकआउट आप कर सकते हो। अब मैं आपको कुछ फोटोज दिखाना चाहता हूँ DAV PG COLLEGE के। मेरे पास बहुत सारे फोटोज थे लेकिन कुछ रीजन की वजह से डिलीट हो गए हैं, तो मैं कुछ ही फोटोज अभी आपको दिखा सकता हूँ। तो सबसे फर्स्ट ये देख सकते हो, ये आपका इंटरनल गेट है, एक और गेट है बाहर साइड से, लेकिन ये छोटू सा अच्छा सा गेट है। यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा हुआ है Banaras hindu university, तो ऐसा मत सोचना कि ये बीएचयू का नहीं है, ये बीएचयू का ही है। एनएएसी रैंकिंग है इसकी A plus, DAV post graduate college. ये बिल्डिंग जो देख रहे हो अपने ये पीछे ये सारे, यहाँ पे बेसिकली आर्ट्स फैकल्टी के क्लासेस चलती हैं। लाइब्रेरी भी इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। कौन कौन से फैसिलिटीज हैं वो भी हम देखेंगे। अभी मैं और भी आपके साथ कुछ फोटोज शेयर करूंगा, जैसे कि ये फोटो देखो, ये है फ्रेशर्स टू के नाइनटीन, मतलब दो हजार उन्नीस का फ्रेशर्स, फर्स्ट ईयर वालों स्टूडेंट्स का। ये फैकल्टी है, टीचर्स हैं, ये भी टीचर्स हैं, प्रोफेसर सॉरी प्रोफेसर्स हैं। और ये फ्रेशर्स पार्टी का, आप चाहो तो वीडियोस भी देख सकते हो, मेरे चैनल पे मैंने अपलोड किया था इसका वीडियो, टोटल पूरा फुल डिटेल वीडियो अप्रॉक्स एक डेढ़ घंटे का था या 26 मिनट ऐसा कुछ था। आप एक बार देखना, इंटरेस्टिंग लगेगा आपको वो भी वीडियो। तो और भी फोटोज हैं कुछ मेरे पास, जैसे ये देखो, हम्म, हाँ ये फोटो देखो आप, ये है कबीर चौरा। मतलब कहा जाता है कि अगर आप यहाँ पे पहुंच गए, इस जगह पे आ गए तो डीएवी आ गया, ये कह सकते हो, क्योंकि ये पीछे का रास्ता है। एक मीम मैं आपको दिखाना चाहूंगा जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग मीम हो सकता है आप लोगों के लिए, और अगर आपका डीएवी में आपको एडमिशन मिलता है तो कहीं ना कहीं वो आपके लिए एक बेनिफिशियल होगा। देखो ये पिक देख रहे हो, after seeing main campus friends attending classes to complete 75% attendance. तो तकलीफ हो रही होगी आपको, समझ गए होगे, समझदार के लिए सारा ही काफी है। तो मैं बताऊं अगर, तो यहाँ पे आपको अटेंडेंस का झंझट नहीं देखने को मिलेगा, चाहे बीए हो बीकॉम हो, अटेंडेंस कंपलसरी नहीं है 75%। अगर आप अदर कोई कोर्सेज साथ साथ परस्यू कर रहे हो, जैसे अगर बीए वाले किसी जनरल कंपटीशन, यूपीएससी, इन सब पे फोकस्ड हैं, बीकॉम वाले सीए, सीएस इन सब चीज़ पे फोकस्ड हैं और साथ साथ प्रिपेयर करना चाह रहे हैं तो आप फ्रीली डीएवी आ सकते हो। आपका अगर मार्किंग है कट ऑफ। एक पॉइंट और नोट करो कि ये DAV PG college merit basis पे अटेंडेंस नहीं ले, मेरिट बेसिस पे एडमिशन नहीं लेता है। यहाँ पे बीएचयू के एंट्रेंस जो होता है उसके थ्रू यहाँ पे एडमिशन होता है। तो ये कुछ फैक्ट्स थे, ये मी आपको अच्छा लगा होगा तो कमेंट करना। तो अटेंडेंस का झंझट आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। और अगर मैं आपको और भी फोटोज दिखाऊं तो ये देख सकते हो, ये स्पोर्ट्स ग्राउंड है, बहुत पहले का फोटो है तो कुछ अच्छा खासा आपको नहीं लग रहा होगा। ये रही डीवी की बिल्डिंग, एक ये इधर इसके सामने भी बिल्डिंग है, यहाँ पुरानी वाली बिल्डिंग है, ये नई वाली बिल्डिंग है। कैंटीन की बात करूं, मैं आपको <laughs> कैंटीन नहीं दिखाना चाहता था लेकिन फिर भी मैं आपको दिखाऊंगा। यह है कुछ छोटा सा पुराना सा कैंटीन DAV PG college का। आप यहाँ पे रिफ्रेश हो सकते हो, बहुत सारे चीज़ आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन एक पर्सनल ओपिनियन है, अगर आप सोच रहे हो यहाँ पे आके आलू पैटीज खाने का तो मत खाना, अच्छा नहीं होगा। और भी कुछ हम फैसिलिटीज देख लेते हैं, जैसे कि ऑडिटोरियम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, कैंटीन मिल जाएगा, कंप्यूटर लैब भी आपको मिलेगा, सारे अलग से कोर्सेज भी करवाए जाएंगे, जैसे कि यूजीडीसीए, आपको Banaras hindu university का यहाँ पे डिग्री मिलने वाला है। जिम फैसिलिटी भी आपको देखने को मिलेगा जो कि 2019 में ही लाया गया है। लाइब्रेरी भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा जहाँ पे आप बुक इशू करवा सकते हो, साथ ही साथ वहाँ पे जाके बैठ के पढ़ भी सकते हो। और इसका लाइब्रेरी का कोई पर्टिकुलर डेट है कि इसी दिन आप जाके इशू कर सकते हो, जैसे बीकॉम का अप्रॉक्स थर्सडे के आसपास रहता है डेट, तो इस डे को आप जाके बुक इशू करवा सकते हो और पढ़ने का है तो आप कभी भी जाके पढ़ सकते हो। तो ये फैसिलिटीज आपको देखने को मिल जाएंगी। और भी बहुत सारे फैसिलिटीज हैं जो कि सारे कॉलेजेस में होती है, वही चीज यहाँ भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो हम आगे अब बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट चीज की तरफ। अब डिस्टेंस हम चेक कर लेंगे, रेलवे स्टेशन से क्या डिस्टेंस है, ये देख सकते हो आप, ये रेलवे स्टेशन है जिसे कैंट बोलते हैं। क्या डिस्टेंस है DAV PG college और रेलवे स्टेशन का, क्योंकि बहुत स्टूडेंट्स दूसरे सिटी और दूसरे स्टेट से आ रहे हैं, तो ये भी जानना आपको जरूरी है। तो देखो, अगर डिस्टेंस की मैं बात करूं तो 9 मिनट का रास्ता है अगर आप ऑटो के थ्रू जाते हो, ऑटो हो गया या बाइक हो गया या साइकिल ही हो गया क्यों ना, तो 3 किलोमीटर का आपको डिस्टेंस ट्रेवल करना होगा। और अगर विद्यापीठ रोड, जो कि बेसिकली सारे स्टूडेंट्स यही फॉलो करते हैं रोड, तो ये साढ़े तीन किलोमीटर का होगा और ज़्यादा दूर नहीं है, बहुत आसानी से आप पहुंच जाओगे, क्योंकि आपको हॉस्टल्स तो लेना होगा आसपास में, डीएवी से 1.5 किलोमीटर 1 किलोमीटर के अंदर वाले रेंज में, तो आप अपने हॉस्टल से ट्रेन्स की आवाज़ सुन सकते हो, इतना नज़दीक है। तो ये मैंने आपको बताया ट्रांसपोर्ट के थ्रू। कुछ पॉपुलर स्पॉट्स की अगर मैं बात करूं तो जो कि डीएवी से नज़दीक हो, तो सबसे पहले मैं ये बता दूं आसपास में आपको बहुत सारे मॉल्स देखने को मिल जाएंगे। अप्रॉक्स जो लहुरा वीर चौराहा है वहाँ से अगर जो वाराणसी के होंगे ये तो जानते ही होंगे, या आसपास के इलाके के होंगे वो भी जानते ही होंगे। वहाँ से आपको आसपास बहुत सारे मॉल्स भी देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ जो पॉपुलर, जो वाराणसी का सबसे पॉपुलर स्पॉट है वो है गंगा घाट। ये यहाँ से आपको दशाश्वमेध घाट नज़दीक पड़ेगा, क्योंकि ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है दोनों के बीच में, आप जा सकते हो ऑटो के थ्रू और भी ट्रांसपोर्ट के थ्रू। तो ये कुछ फैक्ट्स थे जो कि मैंने आपके साथ कवर किया, और मैं आपको और भी कुछ पॉइंट्स बता देता हूँ कि क्या यहाँ पे और नहीं आपको मिल सकता है। मैं आपको ब्लैंक पेज में बताने की कोशिश करता हूँ। तो कुछ और भी एक्स्ट्रा पॉइंट्स है जिसे हमें कंपेयर करना ज़रूरी है अदर कॉलेजेस के थ्रू। तो सबसे पहले अगर देखो, मैंने मेन फैकल्टी का रिव्यू अभी तक नहीं किया आपके साथ, वो भी जल्दी ही कर दूंगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, आपके लिए बेनिफिशियल क्या है। सबसे पहले आपको हॉस्टल फैसिलिटी यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, तो ये यहाँ पे एक पॉइंट यहाँ पे माइनस हो जाता है DAV PG college का। दूसरी पॉइंट अगर मैं बात करूँ अटेंडेंस, देखो कॉलेज का करना कंपलसरी ही होता है, लेकिन हम लोग स्टूडेंट के लिए, हम लोग जैसे स्टूडेंट के लिए यहाँ पे एक पॉइंट ये बेनिफिशियल हो सकता है कि अटेंडेंस यहाँ पे कंपल्सन नहीं है, कुछ वैसा कुछ। और देखना कहीं DAV PG वाले अगर सुन रहे होंगे इस वीडियो को तो कहीं अगले साल से अटेंडेंस ना लगा दे वो। तो ये चीज़ पॉइंट यहाँ पे बेनिफिशियल हो सकता है। और यहाँ पे आपको देखो पढ़ाई अच्छी, यहाँ पे पढ़ाई की अगर मैं बात करूँ तो अच्छा पढ़ाई है, बेस्ट भी हम कह सकते हैं। टीचर्स प्रोफेसर्स फ्रेंडली हैं, सीनियर्स भी बहुत ही फ्रेंडली हैं, कोई भी आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं देखने को मिलेगी। रैगिंग की अगर मैं बात करूँ बिल्कुल नहीं है Banaras hindu university के अंदर, सीनियर्स बहुत ही फ्रेंडली हैं भाई। तो ये बेनिफिट है आपके लिए। और अगर आपको कोई नोट्स वगैरह चाहिए तो आप सीनियर से कंसल्ट करके ले सकते हो। सिलेबस इसका आपको BHU की वेबसाइट पे मिल जाएगा, चाहे जो भी आप कोर्सेज के लिए प्रिपेयर किए हो और वहाँ पे एडमिशन लेने वाले हो। और जो यहाँ पे बस एक ही दिक्कत होती है हॉस्टल फैसिलिटी की, और कैंपस छोटा सा कैंपस है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। ये पॉइंट्स आपको बताने जरूरी थे। तो नेक्स्ट वीडियो हम किसी और कॉलेज का रिव्यू लेकर आएंगे। ये इंटरेस्टिंग वीडियो आपको लगा होगा मुझे जहाँ तक लगता है, क्योंकि मैंने इस वीडियो में आपके लिए कुछ नए पॉइंट्स कवर किए जो कि पूरे यूट्यूब पे अभी कहीं पे नहीं है। हाँ, हो सकता है इस वीडियो अपलोड होने के बाद, मतलब इस वीडियो के बाद इसके कॉपीज बन जाए, तो ये बताना ज़रूरी था। तो नेक्स्ट हम सोच रहे हैं कि मतलब सोचना क्या, मतलब मेरा मन हो रहा है कि AMPG college का रिव्यू कर दूं आपके साथ, क्योंकि वो भी अच्छा कॉलेज है। फीस स्ट्रक्चर मैंने आपको बता दिया, आप ये ध्यान रखना। कुछ रिलैक्सेशन मिलेगा, जैसे कि जनरल का है दस हज़ार तीन सौ बाईस फी बी कॉम और बी ए का, लेकिन अगर आप कैटेगरी से हो किसी S C S T O B C को रिलैक्सेशन नहीं मिलता है। S C S T category का approx fee three to five thousand के बीच में चला जाता है, तो ये आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा। एक पॉइंट और मैं बताना भूल गया, स्कॉलरशिप।
स्कॉलरशिप आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, नेशनल स्कॉलरशिप साथ साथ स्टेट स्कॉलरशिप यूपी में तो मिलता ही है। तो अगर आपके मतलब आपका जो भी आपके पेरेंट्स का इनकम कम हो तो स्कॉलरशिप आप अवेल कर सकते हो, और अगर नहीं मतलब आप इस स्टेट से नहीं हो, यूपी से नहीं हो, तो आप नेशनल स्कॉलरशिप के लिए जा सकते हो। तो अप्रॉक्स कहो तो चार तीन हज़ार वापस आ जाता है स्कॉलरशिप के थ्रू। अब एक साल में आपका दस हज़ार फी है जनरल कैटेगरी का, तो तीन चार हज़ार वापस आ जाता है। तो ये चीज़ है। क्लासेस कब से स्टार्ट हो सकती है? तो भाई एक नवंबर से क्लासेस स्टार्ट होने के चांसेस हैं इस कॉलेज के, तो ये बताना जरूरी था। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि बहुत मेहनत लगता है ऐसे ऐसे डेटा कलेक्ट करने में, अकेले नहीं मतलब और भी मेरे फ्रेंड्स हैं वो भी डेटा कलेक्ट करके देते हैं और तभी ये वीडियो बनकर आता है आपके सामने। तो मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you और bye।
No fear, I'm standing right here, eyes peer with my mind clear, never look rear, only up, never down, on the ground till I'm found, hear the sound, listen.